दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल TheVision में और हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपी पीटी रिवीजन क्लासेस, जिसमें आप जिसमें आपको एग्ज़ाम पर्पज़ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाएँगे और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे मुगल सल्तनत के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लेक्चर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। अकबर के शासनकाल में किस पुस्तक का अनुवाद द रज़मनामा युद्ध की पुस्तक के रूप में किया गया है? वो कौन सी पुस्तक थी? महाभारत। किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? वो कौन से शासक थे? औरंगजेब थे। भारत में बीवी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बीवी का मकबरा कहाँ पे स्थित है? औरंगाबाद में। और जो औरंगजेब की पहली बीवी थी उसकी याद में बनाया गया था रा, राबिया दुरानी के। लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? औरंगजेब ने कराया था। दिल्ली की जामा मस्जिद किस सदी में बनी गई बनाई गई है? वो कौन सी सदी में बनाई गई? सत्रहवीं सदी में। और किसने बनाई थी? शाहजहाँ ने बनाई थी। बीरबल बीरबल किसकी अदालत में एक सलाहकार थे? वो थे अकबर की अदालत में। अकबर ने अपने दरबारी संगीत के रूप में किसे नियुक्त किया था? तो किसको नियुक्त किया था? मीर मियाँ तानसेन को। अकबर के शासनकाल में कौन सेनापति थे? तो कौन सेनापति थे? मीर बख्शी। सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पे स्थित है? वो फतेहपुर सीकरी में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? फतेहपुर सीकरी में स्थित है। हुमायूं की जीवन हुमायूं की जीवनी को किसके द्वारा लिखा गया है? तो किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने लिखी थी। किस भू राजस्व व्यवस्था को टोडरमल प्रणाली कहा जाता है? तो कौन सी प्रणाली है? जब्ता प्रणाली, जब्ती प्रणाली। उस्ताद मंसूर किस मुगल शासक के शासनकाल में प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो कौन किसके शासनकाल में थे? जहांगीर के शासनकाल में। किस मुगल शासक के समय झरोखा दर्शन आरंभ किया गया? तो अकबर के टाइम पे किया गया था झरोखा दर्शन। किस मुगल शासक के शासनकाल में जजिया कर पुनः मतलब दोबारा लगा दिया गया था? वो कौन थे? औरंगजेब। और जजिया कर समाप्त किसने किया था? वो किया था अकबर ने समाप्त किया था। न्याय का घंटा किसने स्थापित किया था? जहांगीर ने किया था। किसकी आत्मकथा तुर्क ए जहांगीरी किस भाषा में लिखी गई है? वो लिखी गई है फारसी भाषा में। संगीत सम्राट तानसेन के गुरु कौन थे? वो थे हरिदास। भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की? तो किसने शुरू की थी? अकबर ने शुरू की थी। अबू फैजल किस सूफी संत के पुत्र थे? वो थे शेख मुबारक के पुत्र थे। जहांगीर के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? वो कौन था? कैप्टन विलियम हॉकिंस। और कब आया था? 1608 में आया था। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? वो किसने बनवाया था? हमीदा बानो बेगम ने बनवाया था।
रामायण का फारसी में अनुवाद किसने किया था? वो किया था बदायूं ने किया था। किस शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? तो किस काल था उस टाइम पे? अकबर का काल था। शाहजहाँ का प्रसिद्ध तख्त ताउस 1739 में कौन लेकर चले गया था? नादिर शाह लेकर चले गया था। मुगल शासक, मुगल शासकों की दरबारी भाषा कौन सी थी? फारसी थी। कौन जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? औरंगजेब जाने जाते हैं। शेख खान ने हुमायूं को 1539 तथा 1540 में किन दो स्थानों पर पराजित किया था? तो शेर खां को शेर शाह के नाम से भी हम जानते हैं। तो चौसा का युद्ध और कन्नौज का युद्ध। शेर शाह द्वारा निर्मित ग्रांड ग्रांड ट्रंक रोड पंजाब को किस के साथ जोड़ती है? पूर्व बंगाल के साथ जोड़ती है। शेर शाह का मकबरा कहाँ पे स्थित है? तो वो कहाँ पे स्थित है? सासाराम बिहार में स्थित है। शेर शाह का, शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? वो फरीद था। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? फरीद था। अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? बहादुर शाह थे। भारतीय इतिहास में किस आलमगीर के नाम से जाना जाता है? भारतीय इतिहास में किसी आलमगीर के नाम से जाना जाता है? औरंगजेब को जाना जाता है आलमगीर के नाम से, और जिंदा पीर भी बोलते हैं इसको। किस मुगल सम्राट को अंग्रेजों ने रंगून भेज दिया था? बहादुर शाह जफर को भेज दिया था रंगून। आधुनिक भारतीय मुद्रा प्रणाली में चांदी का रुपया किसने चलाया था? शेर शाह ने चलाया था। ग्रांड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? वो कराया था लॉर्ड डलहौजी ने कराया था। आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। लेक्चर पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।